Hello everyone, myself doctor Shreya. बच्चे अपन लोग जूलॉजी पढ़ेंगे, ठीक है। और अपना आज का चैप्टर क्या है? Human health and disease. और बच्चा ये जो चैप्टर है ना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो अपन इसके पी वाई क्यू सॉल्व करेंगे, इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे और अपन इसके मैक्सिमम क्वेश्चन कवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है क्या। तो अपन आज भी इसके क्वेश्चन करेंगे, दो दिन तीन दिन जितने दिन में अपने मैक्सिमम क्वेश्चन इसके कवर हो सके वो अपन पूरी कोशिश करेंगे कि हमारे एग्जाम में वही क्वेश्चन आ जाए कि हमने कर रखे हों वो, तो अपन को लिखने में कितना ईजी रहेगा, अपन को सेम मिल जाएंगे क्वेश्चंस, ठीक है क्या, अच्छा रहेगा ना। तो बच्चे स्टार्ट करें। तो सबसे पहले अपन स्टार्ट करते हैं। देखो अपना ये human health and disease chapter है, तो अपन क्वेश्चन करना स्टार्ट करते हैं बच्चे, ठीक है। तो सबसे पहले अपन करने वाले हैं एमसीक्यूज़, ठीक है ना। तो सबसे पहले अपन एमसीक्यूज़, अपने अपन को पता है कि एग्जाम में सबसे पहले एमसीक्यूज़ आते हैं, फिर फिल इन the blanks आते हैं, फिर शॉर्ट क्वेश्चंस, वेरी शॉर्ट, सब चीज़ें आती हैं, ठीक है। तो अपन सबसे पहले एमसीक्यूज़ देखते हैं, फिर क्वेश्चंस देखेंगे, ठीक है बच्चा। स्टार्ट करें। देखो पहला क्वेश्चन क्या है, which part of poppy plant use to obtain the drug smack. बच्चे अपन को पता अपनी एनसीईआरटी में दिया हुआ है कि जो ड्रग, ड्रग स्मैक है वो हमें पोपी प्लांट से मिलती है, ये तो हमें पता चल गया, लेकिन उसके कौन से पार्ट से मिलेगी ये बात तो ये भी एनसीईआरटी में दिया हुआ है कि लेटेक्स से हमें क्या मिलती है, ड्रग स्मैक मिलती है, ठीक है क्या। लेटेक्स से क्या मिलती है, ड्रग स्मैक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं, ये तो सिंपल सा था। देखो which of the following is not an auto immune disease. बच्चे तुम्हें पता है ऑटो इम्यून disease क्या होती है, पता है क्या? सभी लोग ध्यान दें, ऑटो इम्यून disease क्या होती है बच्चा। ऑटो इम्यून disease वो जब हमारी बॉडी हमारे सेल्फ सेल को, ठीक है, हमारी बॉडी जब हमारे सेल्फ सेल्स को नुकसान पहुंचाना शुरू कर देगी, ठीक है क्या, हार्म देना शुरू कर देगी, ठीक है क्या, नुकसान पहुंचाना शुरू कर देगी, उसको अपन क्या बोलते हैं, ऑटो इम्यून disease, ठीक है, समझ रहे हो, ठीक है, ऑटो इम्यून disease वो होती है। आप ध्यान दो कि ऑप्शंस अपने पास क्या क्या है, psoriasis, rheumatoid arthritis, Alzheimer disease, vitiligo. बच्चे देखो सोरियासिस ऑटो इम्यून disease नहीं होती है, रूमेटॉइड आर्थराइटिस भी नहीं है, विटिलिगो भी नहीं है। बच्चा ऑटो इम्यून disease कौन सी है, कौन सी नहीं है बताओ, कौन सी नहीं है? एल्जाइमर नहीं है बच्चे। एल्जाइमर में पता क्या होता है पेशेंट के साथ, एल्जाइमर में उसे मेमोरी लॉस हो जाता है। क्या होगा बच्चे एल्जाइमर में? एल्जाइमर में होगा मेमोरी लॉस, ठीक है। मेमोरी लॉस किस में होगा बच्चे? एल्जाइमर में, ठीक है क्या।
एल्जाइमर्स disease में मेमोरी लॉस हो जाता है, ठीक है क्या? तो ये अपनी ऑटोइम्यून disease का एग्जाम्पल नहीं है, ठीक है। इसे याद कर लो, बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पी वाई क्यूज है ये, अपने एग्जाम में आ सकता है, बोर्ड में, और इवन नीट का भी क्वेश्चन है, ठीक है क्या। आगे बढ़े बच्चा, ठीक है, साउंड क्लियर है, ठीक है क्या, आगे बढ़ते हैं। देखो, in which disease does mosquito transmitted pathogen cause chronic inflammation of lymphatic vessels. बच्चे अच्छे से देखो क्वेश्चन को एक बार, क्वेश्चन को एक बार अच्छे से देखो, इसके ऑप्शंस को देखो, क्या क्वेश्चन है। In which disease does mosquito transmitted pathogen cause chronic inflammation of lymphatic vessels. बच्चे लिम्फेटिक वेसल्स का इन्फ्लामेशन, इस, इस लाइन को देख के अपन को समझ आ जाना चाहिए कि बात तो अपनी एलिफेंटियासिस की ही हो रही है, ठीक है क्या। बाकी ऑप्शन तो वैसे ही गए, कैसे गए देखो, यहाँ पे लिम्फेटिक वेसल्स का इन्फ्लामेशन हो रहा है। तुम्हारी एनसीईआरटी में डायग्राम दिया हुआ है क्या? दिया हुआ है ना, लिम्फेटिक वेसल्स का क्या हो रहा है, इन्फ्लामेशन हो रहा है, ठीक है। वहाँ पे तुम्हें पता है ना, उसमें डायग्राम में शो किया हुआ है कि कैसे लिम्फेटिक वेसल्स फूल के स्वेल हो जाती है, एकदम स्वेल, ठीक है क्या, है ना। तो इसका आंसर क्या आएगा, एलिफेंटियासिस, ठीक है। आगे बढ़े बच्चा, चलो, transplantation of tissues organs fails often due to a non-acceptance by the patient's body. Which type of immune response is responsible of such rejections? देखो क्वेश्चन क्या है, पहले क्वेश्चन समझते हैं। पहली लाइन लिखी हुई है, transplantation of tissue organ fails often due to non acceptance by the patient body. Question क्या कहना चाह रहा है कि पेशेंट के अंदर हमने ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन किया है, क्या किया है, ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन किया है, ठीक है क्या, समझ में आ रहा है। जब हम किसी पेशेंट के अंदर ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन करते हैं, तुम्हें पता होगा ना कि कभी किसी का लिवर ख़राब हो जाता है तो हमें लिवर देना पड़ता है, हम लेकर आते हैं, ठीक है ना, कि हमें लिवर मिल जाए, ठीक है, जिसको अपन क्या बोलते हैं, ग्राफ्ट देना। ग्राफ्ट, ग्राफ्ट क्या है कि भाई एक पेशेंट का लिवर ख़राब हो गया, अब उससे उसका कोई फैमिली मेम्बर या उसका कोई करीबी क्या देगा, लिवर देगा, ठीक है क्या। तो उसको जो हमने इंसर्ट किया है ना, वो क्या है, ग्राफ्ट है, ठीक है। अब यहाँ पे वो बोलना चाह रहा है कि जब हम ट्रांसप्लांट करते हैं किसी टिश्यू को या फिर ऑर्गन्स को, तो नॉन एक्सेप्टेंस मतलब उसकी बॉडी, पेशेंट की बॉडी एक्सेप्ट क्यों नहीं कर पा रही है, रीज़न क्या है, समझ रहे हो, रीज़न क्या है, पेशेंट की बॉडी एक्सेप्ट क्यों नहीं कर पा रही है। देखो तुम्हारी एनसीईआरटी में एक लाइन लिखी हुई है कि टी सेल्स होते हैं ना जो, वो किसको मीडिएट करते हैं, सेल मीडिएट इम्यूनिटी के लिए, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी को डील करते हैं, करते हैं या नहीं करते हैं, करते हैं ना बच्चा, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी को डील करते हैं ना। और टी सेल ही रेस्पॉन्सिबल होते हैं किसके लिए, ग्राफ्ट रिजेक्शन के लिए। किसके लिए रेस्पॉन्सिबल होते हैं बच्चे, ग्राफ्ट रिजेक्शन के लिए। कौन रिस्पॉन्सिबल होते हैं, टी सेल, ठीक है क्या, टी सेल रिस्पॉन्सिबल होते हैं क्या, ठीक है, तो इसका आंसर क्या बन गया? सेल मीडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स। ठीक है बच्चे, देखो बाकी ऑप्शंस देख लेते हैं। Auto immune response, auto immune response वही हो गया जब अपने सेल खुद के सेल्स को नुकसान पहुंचाए। यहाँ पे खुद के सेल्स को नहीं नुकसान पहुंचाया जा रहा, बाहर से कोई ऑर्गन या फिर कोई टिश्यू हम लेकर आ रहे हैं उसको नुकसान पहुंचाया जा रहा है। ठीक है, तो ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता। फिजियोलॉजिकल इम्यून रिस्पॉन्स ये भी नहीं है। तुम्हें पता है फिजियोलॉजिकल बैरियर्स क्या होते हैं? फिजियोलॉजिकल बैरियर्स के अंदर क्या क्या आता है बच्चा? सैलाइवा आता है क्या? आता है क्या बच्चे? फिजियोलॉजिकल बैरियर्स के अंदर क्या क्या आता है? सैलाइवा आता है, टीयर्स आते हैं, टीयर्स आता है ना, ठीक है, ये सब चीज़ें आती हैं। ठीक है, क्लियर है अपन? आगे बढ़े, चलो। हाँ हाँ, और क्या है? हार्मोनल इम्यून रिस्पॉन्स। पहली बात तो हार्मोनल इम्यून रिस्पॉन्स तो कुछ होता ही नहीं है। होता क्या है एग्जैक्टली? ह्यूमोरल। होता क्या है? ह्यूमोरल। ह्यूमोरल इम्यून रिस्पॉन्स होता है वो। क्या होता है? ह्यूमोरल इम्यून रिस्पॉन्स। ठीक है, क्या समझ में आ रहा है क्या सबको? नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करें बच्चे। MALT constitute about dash percent of the lymphoid tissue in the human body. बच्चे ये तो एनसीईआरटी की लाइन है, इसमें तो समझाने जैसा कुछ है ही नहीं, सबको आना चाहिए, सबको आना चाहिए ये क्वेश्चन। देखो क्या आएगा इसका आंसर, ये तो एनसीईआरटी की लाइन है बच्चा, 50%। ठीक है, क्या क्या होती है माल्ट की full form? Mucosa associated lymphoid tissue. ठीक है, समझ में आ रहा है क्या होती है माल्ट की फुल फॉर्म बच्चे? माल्ट की फुल फॉर्म क्या होती है बच्चे? म्यूकोसा एसोसिएटेड लिम्फॉइड टिश्यू। ठीक है, क्या समझ में आ रहा है? और ये हमारे लिम्फॉइड टिश्यू का मतलब जो पूरा हमारा लिम्फेटिक सिस्टम है उसका कितना पार्ट बनाता है? 50%। ठीक है बच्चा, ये क्लियर है एकदम। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करें। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अस्थमा में बी एट्रीब्यूटेड टू, बच्चा ये पूछना चाह रहा है अस्थमा है क्या? सिंपल सा क्वेश्चन है, अस्थमा है क्या? ठीक है, ऑप्शंस देखते हैं। पहला ऑप्शन है allergic reactions of the mast cells in the lungs. ठीक है, सेकंड ऑप्शन देखते हैं इन्फ्लेमेशन ऑफ द ट्रैकिया। क्या यहाँ पे ट्रैकिया की स्वेलिंग होती है? क्या यहाँ पे ट्रैकिया का इन्फ्लामेशन होता है? ये बोलना चाह रहा है ये, ट्रैकिया की स्वेलिंग होती है क्या यहाँ पे? नहीं, बिल्कुल नहीं होती, तो ये ऑप्शन तो नहीं होगा। ठीक है, क्या बाकी ऑप्शन देखें, accumulation of fluid in the lungs, lungs के अंदर फ्लूइड का स्टोर हो जाना, किसी फ्लूइड का भरना, ये भी नहीं होता क्योंकि बात हम अस्थमा की कर रहे हैं, न्यूमोनिया की नहीं कर रहे हैं। ठीक है, क्या क्लियर है क्या बच्चा? तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा। चौथा ऑप्शन क्या है? Bacterial infection of the lungs. Lungs में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो रहा है? नहीं बच्चे, यहाँ पे बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं हो रहा। हम बात किसकी कर रहे हैं?
अस्थमा की कर रहे हैं। इसका सीधा सीधा आंसर आएगा ये, क्योंकि एलर्जिक रिएक्शन होता है मास्ट सेल में, जिसकी वजह से म्यूकस स्टोर होता है क्या अस्थमा में। वीजिंग साउंड आता है पेशेंट के अंदर से। कैसा साउंड आता है? जो अस्थमा अस्थमेटिक पेशेंट होता है, अस्थमेटिक जो पेशेंट है, वहां से कौन सा साउंड आएगा बच्चे? वीजिंग साउंड आएगा, ठीक है क्या? वीजिंग साउंड, ठीक है। जब वो सांस लेगा ना तब वीजिंग साउंड आएगा, ठीक है। समझ में आ रहा है? अगले क्वेश्चन में मूव ऑन करते हैं। देखो, which of the following statement is not true for cancer cells in relation to mutation? बच्चे यहाँ पे बताना है कौन सा ट्रू नहीं है, समझ रहे हो तुम, कौन सा ट्रू नहीं है कैंसर सेल्स के लिए म्यूटेशन के लिए, ठीक है। तो बच्चे यहाँ पे टीलोमरेज की एक्टिविटी देखनी है अपन को। टीलोमरेज है ना, देखो एक लाइन याद कर लो मेरी तरफ से, तो जो ओल्ड पीपल होते हैं ना, ओल्ड पीपल होते हैं, उनमें क्या होता है, जो टीलोमरेज है ना उसकी एक्टिविटी, जो टी, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चे, ये नीट में भी पूछा जाता है, ये बोर्ड का भी बहुत अच्छा क्वेश्चन बन सकता है, समझ रहे हो। टीलोमरेज की जो एक्टिविटी होती है ना, जो क्रिया है टीलोमरेज की, वो क्या कर जाती है, डिक्रीज कर जाती है। क्या कर जाती है? डिक्रीज कर जाती है, ठीक है। तो तुमने देखा होगा जो बूढ़े लोग होते हैं ना, बूढ़े लोगों की स्किन बहुत अजीब सी हो जाती है ना, ठीक है, क्योंकि उनके अंदर न्यू सेल्स उतने ज़्यादा नहीं बन पा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे टीलोमरेज की जो एक्टिविटी है वो डिक्रीज कर चुकी है। समझ रहे हो मेरी बात? पहला ऑप्शन क्या है, म्यूटेशन जो हो रहा है उसकी वजह से टीलोमरेज का इनहिबिटर डिस्ट्रॉय हो गया, बिल्कुल हो गया बच्चे। टीलोमरेज क्या कर रहा है, समझो क्वेश्चन को। टीलोमरेज क्या कर रहा है, सेल की संख्या को बढ़ा रहा है, ठीक है। यदि उसका इनहिबिटर आया तो वो सेल की संख्या को बढ़ाने नहीं देगा, नहीं करने देगा इसको अपना काम, नहीं करने देगा ना इसको उसका काम, एक्शन नहीं करने देगा ये इसका, इनहिबिटर इसका एक्शन नहीं करने देगा, ठीक है। और देखो इसका एक्शन टीलोमरेज क्या कर रहा है, सेल की एक्टिविटी को बढ़ा रहा है, इनहिबिटर क्या करेगा, समझो क्वेश्चन को क्या है, ध्यान से समझो, कोशिश करके देखो, खुद दिमाग लगाओ थोड़ा सा इस क्वेश्चन में क्या कहना चाह रहा है। बाकी ऑप्शन भी रीड करो। बाकी ऑप्शन क्या है, mutation in proto oncogenes accelerate the cell cycle, cell cycle को एसेलरेट कर रहे हैं। Mutation inhibit production of telo, क्या कर रहा है, टीलोमरेज की एक्टिविटी को इनहिबिट कर रहा है, ठीक है। Mutation inactivate the cell control, क्या हो रहा है, बिल्कुल देखो सेल जो कंट्रोल है ना म्यूटेशन की वजह से वो तो इनएक्टिवेट हो रहा है, ये पूछ रहा है नॉट का, एक एक ऑप्शन हटाओ, इसने पूछा है नॉट, क्या नहीं हो रहा, म्यूटेशन इनएक्टिवेट सेल कंट्रोल, तो ये स्टेटमेंट तो एकदम करेक्ट है। सेल कंट्रोल इनएक्टिवेट हो जाता है, कैसे हो जाता है, सेल कंट्रोल इनएक्टिवेट हो जाता है। तुम्हें पता है सेल्स की एक प्रॉपर्टी है कॉन्टैक्ट इनहिबिशन, सेल्स की एक प्रॉपर्टी होती है कॉन्टैक्ट इनहिबिशन, ठीक है। कैंसर सेल्स में क्या होता है, ये जो प्रॉपर्टी है ना ये लॉस हो जाती है, ठीक है। कैंसर सेल्स में प्रॉपर्टी लॉस हो जाती है, ठीक है। क्या समझ में आ रहा है ये चीज़ तुम्हें? एकदम समझ में आ रही है? ठीक है, है ना, सही है क्या? यहाँ तक क्लियर है एकदम बच्चे? एकदम साउंड क्लियर है क्या तुम लोगों को? ठीक है, तो देखो आगे देखते हैं अपन। जो कॉन्टैक्ट इनहिबिशन है उस प्रॉपर्टी से कैंसर सेल, समझ रहे हो, कैंसर सेल बन रहे हैं उस प्रॉपर्टी से। क्यों? क्योंकि सेल्स में ना एक प्रॉपर्टी है कि एक दूसरे के कांटेक्ट में जब वो आएँगे ना बच्चे, नेक्स्ट पेज पे देख लेते हैं। देखो एक दूसरे के जैसे सेल्स हैं तो उनकी एक प्रॉपर्टी है, क्या है उनके अंदर प्रॉपर्टी है कि जब वो एक साथ रहते हैं ना तो एक पर्टिकुलर वे में ग्रो करते हैं, ऐसे रैंडमली ग्रो नहीं करते। क्या प्रॉपर्टी है? Grow in a particular way. जो सेल ग्रोथ होगी वो अपनी पर्टिकुलर वे में होगी। कैसे होगी? पर्टिकुलर वे में होगी अपनी सेल ग्रोथ, ठीक है, ठीक है। जबकि जो कैंसर सेल्स है उनमें ये प्रॉपर्टी खत्म हो जाती है, loss the property of contact inhibition, ठीक है। अब देखो दोबारा से क्वेश्चन पे आते हैं, ये बात क्लियर है, ये बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है बच्चे, इसे याद कर लो, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। क्वेश्चन ये भी बनता है कि कैंसर सेल्स में कौन सी प्रॉपर्टी लॉस हो जाती है सेल की, कौन सी हो जाती है? कॉन्टैक्ट इनहिबिशन, ठीक है। क्या क्लियर है क्या सबको? अपन दोबारा आते हैं अपने उस पेज पे, ठीक है। देखो ये पूछ रहा है क्या स्टेटमेंट ट्रू नहीं है, तो बेटा देख, म्यूटेशन डिस्ट्रॉय टीलोमरेज इनहिबिटर, बिल्कुल हाँ, टीलोमरेज इनहिबिटर जो म्यूटेशन होता है ना कैंसर सेल्स में वो खत्म कर दिए जाते हैं, डिस्ट्रॉय हो चुके होते हैं, ठीक है। Mutation inactivate the cell control, बिल्कुल तभी तो कॉन्टैक्ट इनहिबिशन की प्रॉपर्टी खत्म हो गई, सेल कंट्रोल खत्म हो गया, सेल को पता ही नहीं कितना ग्रो करना है, वो ग्रो करे जा रहा है करे जा रहा है, समझ रहे हो। Mutation inhibit production of telomerase, बच्चे ये ट्रू नहीं है, ये होगा इसका आंसर, ये ट्रू नहीं है। देखो कैसे नहीं हो ट्रू, वो देखो एक बार ये देखो कैसे ट्रू नहीं है, क्यों नहीं है? क्योंकि टीलोमरेज क्या कर रहा है, सेल की संख्या बढ़ा रहा है, और ये क्या बोल रहा है कि प्रोडक्शन, टीलोमरेज का प्रोडक्शन इनहिबिट हो गया। यदि इनहिबिट हो जाता तो सेल की संख्या क्यों बढ़ती बच्चे? सेल की संख्या तो बढ़ रही है ना, तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट हो गया अपना रॉन्ग। चौथा ऑप्शन है mutation in proto oncogene accelerate the cell cycle, ये ऑप्शन एकदम करेक्ट है। अपन को नॉट ट्रू बताना है इसलिए थर्ड ऑप्शन आएगा। क्योंकि ये करेक्ट क्यों है? क्योंकि अपन को पता है प्रोटो ऑन्कोजीन्स जो अपने हैं, अपने अंदर जो जीन्स हैं कैंसर के अंदर वो क्या होते हैं, एक्टिवेट हो जाते हैं, ठीक है क्या, एक्टिवेटेड ऑन्कोजीन्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। अब अपन आगे आ जाते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं अपना। Which of the following sets of disease is cause by the bacteria. बच्चे मैंने एक बात बोल रखी है, जब आपके पास ऐसे क्वेश्चन आए तो आप एलिमिनेशन जो फॉर्मूला है ना अपना उसको यूज करें। एलिमिनेशन फॉर्मूला क्या है, पहले ये देखेंगे क्या नहीं हो सकता। देखो स्मॉल पॉक्स जो है कौन कॉज करता है, वायरस कॉज करता है। कौन कॉज करेगा, वायरस, ठीक है क्या। यहाँ पे इन्फ्लुएंजा कौन सी डिजीज है बच्चे, वायरल डिजीज होती है, ठीक है क्या, तो ये तो हो नहीं सकता। मम्स भी कौन कॉज करता है, वायरस कॉज करता है, ठीक है। देखो ये ऑप्शन दोनों ऐसे हैं जो बैक्टीरिया कॉज कर रहा है। कॉलेरा कौन कॉज करता है, Vibrio cholerae. Tetanus Salmonella typhi, कौन कॉज करता है इसको, सैल्मोनेला टाइफी। इस माइक्रो ऑर्गेनिज्म का नाम याद कर लो, ठीक है क्या, सैल्मोनेला टाइफी यूज, अ, कॉज करेगा इसको, ठीक है। अब देखो और नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। Which of the following is correct regarding AIDS causative agent HIV? HIV के लिए क्या ठीक है? देखो ऑप्शंस देखते हैं। HIV is an enveloped virus containing one molecule of single stranded RNA and one molecule of reverse transcriptase. Second option देख लेते हैं। HIV is an enveloped virus that contain two identical molecules of single stranded RNA, two molecule of reverse transcriptase. बच्चे दोनों ऑप्शंस का मतलब समझते हैं। पहला ऑप्शन कह रहा है कि एचआईवी एक एनवेलप्ड वायरस है, उसके अंदर एक आरएनए पॉलीमरेज का मॉलिक्यूल, ठीक है, सिंगल स्टैंडर्ड वाला, और एक रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज का मॉलिक्यूल मिल रहा है। ये ऑप्शन ये कह रहा है। इसका कहना ये है कि यही दोनों चीज़ें इसको डबल में मिल रही है, ठीक है, दो आइडेंटिकल एसएसआरएनए के मॉलिक्यूल और दो ही आइडेंटिकल रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज के मॉलिक्यूल। थर्ड ऑप्शन देखते हैं, एचआईवी एनवेलप्ड ही नहीं है, ये बोल रहा है अनएनवेलप्ड वायरस, मतलब इस पर कवरिंग ही नहीं है। बच्चा एनवेलप का मतलब क्या होता है, कवरिंग। देखो चौथा ऑप्शन देख लेते हैं, HIV does not escape but attack the acquired immune response. मतलब एचआईवी अपने किसको अटैक करता है, एक्वायर्ड इम्यून रिस्पॉन्स को। अब अपन इसका आंसर देखते हैं बच्चे। देखो अपने पास जो ऑप्शन आए हैं वो बोल रहे हैं, पहली बात तो ऑप्शन अपने आप ही क्लियर हो जाएंगे क्या, क्या आंसर है, उसके लिए अपने कॉन्सेप्ट देख लेते हैं। एचआईवी जो वायरस है, पहली बात तो वो एनवेलप्ड वायरस है। कैसा वायरस है बच्चे? एनवेलप्ड, ठीक है, मतलब इसके ऊपर कवरिंग प्रेजेंट है, कवरिंग प्रेजेंट है, ठीक है। और एचआईवी जो वायरस है, ठीक है, उसके अंदर दो मॉलिक्यूल होते हैं, किस किस के? Single standard N single standard RNA के, प्लस दो ही मॉलिक्यूल होते हैं किसके बताओ? प्लस दो मॉलिक्यूल किसके होंगे? रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज के, two molecules of reverse transcriptase, ठीक है क्या? अब अपने आप भी अपन को आंसर क्लियर हो गया, ठीक है बच्चा। इसको ध्यान से देख लो, इसको एकदम ध्यान से देख लो, इसको आप एक बार देखो कि एचआईवी एनवेलप्ड वायरस है पहली बात तो, ठीक है, फिर उसके अंदर double molecule of SSRNA है, उसके बाद उसके अंदर रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज के भी दो मॉलिक्यूल हैं, ठीक है क्या? क्लियर है क्या तुम लोगों को ये सारी चीज़ें? अब अपन दोबारा देखते हैं क्वेश्चन को, एक बार फिर से आते हैं। देखो तो इसका आंसर क्या हो गया? सेकंड ऑप्शन, एचआईवी एक एनवेलप्ड वायरस है, इसके अंदर दो आइडेंटिकल मॉलिक्यूल किस किस के हैं? एसएसआरएनए के और दो मॉलिक्यूल रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज के। इसका आंसर क्या हो गया? ये सेकंड ऑप्शन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चे। अपना ये लास्ट एमसीक्यू है, in higher vertebrates the immune system can distinguish between self cells and non-self. If this property is lost due to genetic abnormality and it attacks self cells, then it leads to. बच्चे बहुत अच्छा क्वेश्चन, क्वेश्चन है। देखो ये कहना क्या चाह रहा है कि यदि हायर वर्टिब्रेट्स में self cell and non self cell इन दोनों में वो डिस्टिंग्विश अगर नहीं कर पा रहा है तो कौन सी प्रॉपर्टी है, क्या हो सकता है उसमें? तो बच्चे उसमें अपना अपन को ये तो इजीली पता है ऑटो इम्यूनिटी disease होती है। क्यों? ऑटो इम्यून disease में यही तो होता है ना कि जो हमारी बॉडी है वो डिफरेंशिएट नहीं कर पा रही है कि क्या तो सेल्फ सेल्स हैं और क्या नॉन सेल्फ सेल्स हैं, ठीक है। मतलब वो अपने सेल्फ सेल्स को भी अटैक कर रही है, उनको भी अटैक कर रही है, और जो बाहर से फॉरेन उसके अंदर ऑर्गेनिज्म आ रहे हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो हमारी बॉडी को नुकसान पहुंचा रहे हैं, उनको अटैक करने के अलावा वो हमारे सेल्फ सेल को भी अटैक कर रही है, ठीक है, सेल्फ सेल को भी अटैक कर रही है, ठीक है। क्या एक्टिव इम्यूनिटी होगा नहीं इसका आंसर, ग्राफ्ट रिजेक्शन होगा नहीं, एलर्जिक रिस्पॉन्स होगा नहीं, इसका आंसर होगा ऑटो इम्यून disease, ठीक है। क्या अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं।
देखो बच्चा, ये अपना क्वेश्चन नंबर वन है, इसको ध्यान से देखते हैं। इसका आंसर क्या है? डिफाइन एंटीजन एंड एंटीबॉडी बच्चे तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है क्या? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, क्या देखना है कि एंटीजन क्या है? बच्चे अपन को अच्छे से पता है कि एंटीजन क्या है। वो ग्लाइकोप्रोटीन, वो फॉरेन ऑर्गेनिज्म जो हमें बाहर से आ रहे हैं और हमारी बॉडी के लिए क्या है, वो हानिकारक है, हार्मफुल है, ठीक है? तो ये पहली बात तो हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल है, ठीक है क्या? हार्मफुल टू अस, ठीक है? दूसरी बात, ये बाहर से आ रहे हैं, फॉरेन है, ठीक है? अभी कई प्रकार के हो सकते हैं, बैक्टीरियल एंटीजन, मतलब देखो एंटीजन तो कई प्रकार के हैं ना, अपन को हार्म पहुंचा रहे हैं वो, ठीक है? तो हार्म पहुंचा रहे हैं तो ये बैक्टीरियम भी हो सकते हैं, may be bacteria, may be bacterial, may be viral, ठीक है क्या? हो सकते हैं क्या? अब देखो एक और चीज़ देखो, जो एंटीजन है क्या ये हमारी बॉडी में बनेंगे क्या? नहीं, not form in our body, नहीं बिल्कुल नहीं बनेंगे हमारी बॉडी में, ये फॉरेन है, not form in our body, ठीक है। अब देखो जो एंटीबॉडीज हैं वो हमारी बॉडी में एंटीजन के खिलाफ बनने वाले प्रोटीन्स हैं, एंटीजन के खिलाफ बनेंगे, एंटीजन को, एंटीजन के अपोजिट बनेंगे, ठीक है क्या? एंटीजन को खत्म करने के लिए बन रहे हैं। क्यों बना रहे हैं ये हम? To destroy antigens, to destroy antigens, ठीक है क्या? क्यों बना रहे हैं हम ये? हम एंटीजन्स को खत्म कर सकें, ठीक है। तो एंटीजन्स तो फॉरेन हो गए और एंटीबॉडी हमारी बॉडी में बनने वाले वो प्रोटीन्स हो गए जो एंटीजन को खत्म करने के लिए बनाए जा रहे हैं, ठीक है क्या? वॉइस क्लियर है? ठीक है, ओके, अपन आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। When the ELISA test was conducted on an immune suppressed person, he tested positive for a pathogen. बच्चे क्वेश्चन ध्यान से देखो एक बार, दिख रहा है तुम्हें क्वेश्चन? ध्यान से देखो एक बार question. Identify the disease the patient is suffering from, ठीक है, एक बार क्वेश्चन ध्यान से देखो बच्चे। बच्चे क्वेश्चन पढ़ लिया तुम लोगों ने? पढ़ लिया क्या? चलो मैं पढ़ाती हूँ। Identify the disease the patient is suffering from. बच्चे एक बात तो क्लियर है कि एलिसा टेस्ट कब कराते हैं बच्चा, जहाँ पे भी एलिसा टेस्ट दिख जाए ना तो तुम्हें क्या याद रखना है अभी तो कि भाई हुआ क्या है उसे बताओ, क्या हो गया? एड्स हुआ है, ठीक है क्या, AIDS. Name the causative entity, बच्चा उस एंटाइटी का नाम बताना है जिसकी वजह से हो रहा है। एड्स क्यों होता है बच्चे, क्यों होता है? एच आई वी वायरस, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आएगा? एच आई वी वायरस, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Mention the cells of the body that are attacked by the pathogen. अच्छा, एड्स में कौन कौन से सेल अफेक्ट होते हैं? यदि एच आई वी वायरस हमारी बॉडी में आएगा तो कौन कौन से सेल अफेक्ट होंगे बताओ, सोचो, दिमाग लगाओ, कौन कौन से सेल्स अफेक्ट होते हैं बताओ, बताओ बताओ, दिमाग लगाओ। देखो, एक तो हमारे मैक्रोफेज अफेक्ट होंगे, ठीक है, एक तो हमारे मैक्रोफेज अफेक्ट होंगे, ठीक है क्या, और दूसरे क्या अफेक्ट होंगे? हेल्पर टी लिम्फोसाइट्स, एक अपने हेल्पर टी लिम्फोसाइट्स अफेक्ट होंगे। और यहाँ पे सबसे अच्छी जो याद करने की बात है वो क्या याद रखनी है बच्चे, क्या याद रखनी है कि जो मैक्रोफेज होते हैं वो एच आई वी के दौरान कैसे बिहेव करते हैं, वर्क एज, कैसे करते हैं बताओ? एच आई वी फैक्ट्री की तरह काम करते हैं ना, कैसे काम करते हैं? एच आई वी फैक्ट्री की तरह काम करेंगे, ठीक है क्या, कैसे काम करेंगे? एच आई वी फैक्ट्री, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा एच आई वी वायरसेस रिलीज करेंगे अपने अंदर से बना के, ठीक है। बच्चे अपन इसकी साइकिल भी पढ़ेंगे एक क्लास में, ठीक है। अभी अपन आगे बढ़ते हैं, जब अपन आपको पूरी क्लास, अ, पूरी साइकिल समझाऊँगी ना जब मैं, तब तुम्हें पूरा और अच्छे से समझ आ जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Mention the site in the body where the B cells and T cells are formed, give one difference between them. बच्चे बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये, तो तुम बताओ कि बी और टी सेल कहाँ पे बनते हैं? बी और T cell, B cell and T cell कहाँ बनेंगे बताओ बच्चे, कहाँ बनेंगे बताओ, सोचो कहाँ बनेंगे? ये बनेंगे अपने बोन मैरो में, ये बनेंगे अपने बोन मैरो में, ठीक है क्या। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या है, इसी का दूसरा पार्ट क्या है, give one example difference between them. बच्चा डिफरेंस क्या है इसमें कि जो अपना बी सेल होता है, जो बी सेल है वो अपना बन भी बोन मैरो में रहा है, ठीक है, और मैच्योर भी बोन मैरो में हो रहा है, मैच्योर इन बोन मैरो, ठीक है क्या? ठीक है, ये बात क्लियर है। अब आते हैं टी सेल पे। जो हमारा टी सेल है वो कहाँ मैच्योर हो रहा है? वो मैच्योर हो रहा है थाइमस में। टी सेल कहाँ मैच्योर हो रहा है बच्चे? थाइमस में। ठीक है, समझ आ रहा है सबको? टी सेल कहाँ मैच्योर हो रहा है? थाइमस में। और बी सेल कहाँ मैच्योर हो रहा है? बोन मैरो में। ये बात क्लियर है। और ये बात तो अपन को पता ही है कि टी सेल किसको रेगुलेट करता है? अपनी सी एम आई को, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी। और बी सेल किसको करती है? अपने humoral mediated immunity, H M I. ठीक है क्या? क्लियर है सबको? ये कौन सी इम्यूनिटी हो गई? ह्यूमोरल मीडिएटेड इम्यूनिटी। ठीक है, ठीक है, सबको क्लियर है? ये वाला सारा पार्ट क्लियर है सबको? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करें। करें क्या बच्चे? नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं अपन। How would a person's immune system be affected in the absence of thymus gland? बच्चे एक बात बताओ, जो अपनी थाइमस है वहां पे अपन क्या कर रहे हैं? क्या कर रहे हैं अपन थाइमस पे? क्या कर रहे हैं थाइमस पे? थाइमस में हम टी सेल को मैच्योर करते हैं। क्या करते हैं? टी सेल को मैच्योर। और अभी अभी जस्ट मैंने बताया कि टी सेल किसको रेगुलेट कर रहा है? सी एम आई कर रहा है या नहीं कर रहा? कर रहा है ना, ठीक है। तो जो थाइमस ग्लैंड है यदि यही नहीं होगी तो टी सेल मैच्योर नहीं होंगे। अब देखो समझते हैं पूरा। यदि थाइमस एब्सेंट है हमारे पास, थाइमस क्या है? एब्सेंट है, ठीक है। थाइमस यदि एब्सेंट है तो टी सेल मैच्योर नहीं होंगे, T cell do not mature, ठीक है। तो टी सेल मैच्योर नहीं होंगे, ठीक है क्या? टी सेल मैच्योर नहीं होंगे तो इम्यून सिस्टम हमारा वीक हो जाएगा ना। इम्यून सिस्टम क्या हो जाएगा? वीक हो जाएगा। अब देखो आगे देखो, एक और इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है जिसको अपन याद रख सकते हैं कि जो अपनी थाइमस ग्लैंड है, जो अपने ओल्ड पीपल्स होते हैं ना, ओल्ड जो लोग हैं जिनकी एज ज़्यादा है, ओल्ड पीपल्स के अंदर थाइमस जो ग्लैंड है ना उसकी जो साइज है वो डिक्रीज होती है, डिक्रीज हो जाती है। डिक्रीज का क्या मतलब है? कम हो जाती है, ठीक है। डिक्रीज का मतलब क्या होता है? कम हो जाती है।
ठीक है, तो ओल्ड पीपल्स में भी तो तुम्हें पता है ना कि वो लोग बहुत जल्दी बीमार पड़ जाते हैं, ठीक है, ऑफनली सिक हो जाते हैं वो, गेट ऑफनली सिक, ठीक है, बहुत जल्दी जल्दी बीमार होते हैं वो, ठीक है क्या, गेट ऑफनली सिक, बहुत जल्दी जल्दी बीमार होते हैं जो बूढ़े लोग होते हैं ना, ठीक है, क्यों? क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम है ना वो वीक होता जा रहा है, क्योंकि उनका जो इम्यून सिस्टम है वो वीक है, क्योंकि थाइमस ग्लैंड की साइज डिक्रीज हो रही है, ठीक है, और थाइमस ग्लैंड की साइज डिक्रीज होने की वजह से क्या हो रहा है, थाइमस ग्लैंड की साइज जैसे जैसे डिक्रीज होगी वैसे वैसे क्या होगा, टी सेल मैच्योर नहीं हो पा रहे, टी सेल मैच्योर नहीं हो पा रहे तो उनके जो इम्यून सिस्टम है वो क्या होता जा रहा है, वीक होता जा रहा है। अब अपन आगे बढ़ते हैं। List the preventive barriers that protect the body against microbial bacteria entering the gut through food consumed. बच्चे अपन को यहाँ सबसे ज़्यादा फोकस करना है फूड कंज्यूम पे, क्योंकि ये बोल रहा है यदि मैंने कुछ गलत खाना खा लिया, ठीक है, मेरी फूड में कुछ गड़बड़ खा ली, ठीक है, कुछ भी गड़बड़ है, मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म है या फिर कोई साफ फूड नहीं है, वो कोई पॉइजनिंग मैंने वाटर ले लिया कोई, है ना, जो साफ नहीं है एकदम, उसके अंदर बहुत सारे मान लो बैक्टीरियाज थे, ठीक है, अब मैंने कोई पॉइजन फूड खा लिया, कैसा फूड खा लिया, पॉइजन, पॉइजन फूड खा लिया मान लो, ठीक है। अब देखो क्या प्रिवेंटिव बैरियर है कि हमारी बॉडी में माइक्रोबियल बैक्टीरिया की ग्रोथ नहीं होगी, मतलब हमारी बॉडी फिर भी बच जाए, किस वजह से मैं बच सकती हूँ, उसके लिए क्या होता है तुम्हें पता है, हमने क्या पढ़ा था, जो फिजियोलॉजिकल जो बैरियर होता है, फिजियोलॉजिकल बैरियर्स क्या क्या थे बच्चे, क्या क्या थे फिजियोलॉजिकल बैरियर्स, क्या क्या थे फिजियोलॉजिकल बैरियर्स, क्या क्या थे? सलाइवा था क्या, सलाइवा था, सलाइवा इन माउथ, ठीक है, एचसीएल इन स्टमक, ठीक है, और क्या क्या थे, टीयर्स इन आईज, ठीक है। अब देखो हमारे पास ओनली यहाँ पे फूड वाला क्वेश्चन है, तो यहाँ पे टीयर्स का कोई रोल नहीं है, ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन में कोई रोल नहीं है ना, यहाँ पे क्वेश्चन में सलाइवा का रोल है, एचसीएल का रोल है। क्यों? क्योंकि यदि मैं कोई पॉइजन फूड खा भी लूंगी ना, तो उसमें सबसे पहले तो सलाइवा में लाइसोजाइम है, वो माइक्रोबियल ग्रोथ नहीं होने देगा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को खत्म कर देगा। फिर एचसीएल है पेट में, वो भी खत्म कर देंगे, HCL acidic medium, proper acidic medium, तो माइक्रोबियल ग्रोथ के लिए फेवरेबल कंडीशन नहीं हो पाएगी, इसलिए माइक्रोबियल ग्रोथ प्रिवेंट हो जाएगी, ठीक है। क्या माइक्रोबियल ग्रोथ प्रिवेंट क्यों होगी? क्योंकि उसको फेवरेबल कंडीशन नहीं मिल पा रही है, ठीक है। अब अपन दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, name the immunity type observe in this case. देखो इम्यूनिटी टाइप, कौन सी इम्यूनिटी है बच्चे, ये कौन सी इम्यूनिटी है? फिजियोलॉजिकल बैरियर किसका एग्जाम्पल है बच्चे, किसका एग्जाम्पल है physiological barrier? Simple innate immunity बच्चे, इनेट इम्यूनिटी नॉन स्पेसिफिक होती है ना इनेट इम्यूनिटी, कैसी होती है? नॉन स्पेसिफिक, ठीक है। तो इनेट इम्यूनिटी अपनी नॉन स्पेसिफिक होती है, तो ये एग्जाम्पल किसका हुआ? इनेट इम्यूनिटी का, ठीक है, एग्जाम्पल ऑफ इनेट इम्यूनिटी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, state the significance of mother's milk to a newborn infant. बच्चे मदर्स मिल्क का सिग्निफिकेंस क्या है? सिग्निफिकेंस क्या है मदर्स मिल्क का, ठीक है। तो अपन को पता है कि जो मदर होती है, तो स्टार्टिंग के जो दिन होते हैं जब बच्चा बोर्न होता है, मदर्स जो मिल्क होता है वो स्टार्टिंग के पाँच छः दिन जो येलो कलर येलोइश फ्लूइड होता है, ठीक है, उसको अपन क्या बोलते हैं? कोलेस्ट्रम, ठीक है, क्या कोलेस्ट्रम बोलते हैं ना अपन उसको, ठीक है। इसके अंदर क्या होते हैं? आईजी एंटीबॉडीज होते हैं। क्या होते हैं? आईजी एंटीबॉडीज होते हैं। तो इसकी सिग्निफिकेंस क्या है? सिग्निफिकेंस इसकी ये है बच्चे कि, कि जो आईजी एंटीबॉडीज हैं वो बच्चे को क्या प्रोवाइड कर रही है? पैसिव इम्यूनिटी, ठीक है, क्या पैसिव इम्यूनिटी प्रोवाइड कर रही है ना, ठीक है, क्लियर है कि मदर्स जो मिल्क है उसके स्टार्टिंग के जो डेज होते हैं, बच्चा बोर्न होता है जब कोलेस्ट्रम निकलता है, येलो कलर का फ्लूइड, ठीक है, वो बहुत गाढ़ा दूध होता है, ठीक है, उसके अंदर आईजी एंटीबॉडीज हैं जो बच्चे को इम्यू-, अ, पैसिव इम्यूनिटी प्रोवाइड कर रही है, जिससे कि वो disease ना हो और उसके अंदर स्ट्रॉन्गनेस ड-, अ, जनरेट हो, स्ट्रेंथ डेवलप हो बैक्टीरिया माइक्रो ऑर्गेनिज्म से लड़ने की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं बच्चे, what is interferon, how do they monitor the infection of new cell. बच्चे इंटरफेरॉन क्या है, ये अपन ने पहले भी क्वेश्चन किया हुआ है जब अपन ने एमसीक्यूज किए थे प्रीवियस ईयर पे के, पेपर के, ठीक है। तो इंटरफेरॉन्स क्या होते हैं बच्चे? इंटरफेरॉन्स we know that कि जब वायरस इन्फेक्टेड जो सेल्स होते हैं, वायरस इन्फेक्टेड जो सेल्स होते हैं क्या निकालते हैं वो? इंटरफेरेंस निकालते हैं ना। क्यों निकालते हैं? इसलिए निकालते हैं to alert other cells, to alert other cells, other normal cells, जिससे कि बाकी सेल भी वायरस से इन्फेक्ट ना हो, ठीक है। क्या ये बात क्लियर है क्या अपन को कि बाकी सेल इन्फेक्ट कब ना होंगे? जब अपने पास इंटरफेरेंस होंगे। जो वायरस इन्फेक्टेड सेल है वो इंटरफेरेंस निकालेंगे जिससे कि अपने जो नॉर्मल सेल्स हैं वो इन्फेक्ट ना हो। तो बाकी अग-, अगला पार्ट पढ़ते हैं, how do they monitor the infection of new cell, कैसे मॉनिटर करेंगे?
भाई इंटरफेरॉन तो पहली बात तो निकाला किसने है? वायरस ने। वायरस इन्फेक्टेड सेल जो प्रोटीन निकालते हैं उन्हें अपन इंटरफेरॉन्स बोलते हैं, जो केमिकल्स निकालते हैं उन्हें अपन इंटरफेरॉन्स बोलते हैं, ठीक है। और कैसे मॉनिटर करेंगे? उन्हें अलर्ट करके कि भाई नॉर्मल सेल्स अलर्ट हो जाए, वो भी इन्फेक्ट ना हो वायरस से, जिस वायरस से ये इफेक्ट हो गए हैं, ठीक है। क्या समझ आ रहा है क्या? देखो और समझो ध्यान से कि जैसे अपना ये सेल है, मान लो लिवर का कोई सेल है, ठीक है, तो लिवर के सेल में ऐसा हुआ कि जो लिवर का सेल है वहाँ पे वो, अ, वायरस इन्फेक्टेड हो गया मान लो, ठीक है, ये अपना वायरस इन्फेक्टेड सेल है, ठीक है। अब ये सेल क्या रिलीज करेगा? इंटरफेरोन्स रिलीज करेंगे, कुछ केमिकल्स रिलीज करेंगे। उन केमिकल्स को अपन क्या बोलते हैं? इंटरफेरोन्स। ये इंटरफेरोन्स क्या करेंगे, जो बाकी जो नॉर्मल सेल्स है ना अदर ऑर्गन्स के, मान लो यहीं के ही मान लो, ठीक है, ये बाकी नॉर्मल सेल्स हैं, ये कैसे सेल्स हैं? ये नॉर्मल सेल्स हैं, ठीक है, ये अपने नॉर्मल सेल्स हो गए। तो ये इंटरफेरॉन्स क्या करेंगे, इनको अलर्ट करेंगे। क्या करेंगे? अलर्ट करेंगे, ठीक है। क्या समझ में आ रहा है? ये अपना कौन सा बैरियर होता है बच्चे इम्यूनिटी का? कौन सा बैरियर होता है? ये अपना होता है, कौन सा बैरियर होता है बताओ, सोचो, अभी भी सोचो, तुम सोचो कौन सा बैरियर होता है। चार तरीके के बैरियर है अपने, फिजिकल, फिजियोलॉजिकल, साइटोकाइन बैरियर और चौथा सेल्यूलर बैरियर। तो अपना कौन सा बैरियर है बच्चे? ये अपना होता है साइटोकाइन बैरियर, ठीक है, cytokine barrier of immunity, innate immunity, ठीक है। क्या? Cytokine barrier of innate immunity, ठीक है, ये अपना cytokine barrier of innate immunity है। समझ में आ रहा है बच्चे? ठीक है, अब अपन अगले क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। Mention four withdrawal symptoms exhibited by an alcohol और ड्रग एडिक्ट। बच्चे देखो, जो ड्रग एडिक्ट होते हैं या फिर जो इंसान अल्कोहल ले रहा है, जो भी पर्सन है बहुत ज़्यादा अल्कोहल कंज्यूम कर रहे हैं या ड्रग्स ले रहे हैं, बहुत ज़्यादा रिपीटेडली ले रहे हैं, रोजाना ले रहे हैं, ठीक है, एक लिमिट से ज़्यादा ले रहे हैं, तो बच्चे जो disease होती है ना, पहले तो वो disease का नाम याद रखो, एक लेवल पे जाके एक disease हो जाती है जिसको बोलते हैं लिवर सिरहोसिस, ठीक है। जब हम एक्सेस अल्कोहल कंज्यूम करेंगे तो हमारा लिवर हो जाएगा ख़राब और उस disease को क्या बोलेंगे? Liver cirrhosis, excess alcohol consumption, On excess alcohol consumption. बच्चे अब ये पूछ रहा है चार विड्रॉवल सिम्टम बताओ। बच्चे विड्रॉवल सिम्टम होता क्या है? विड्रॉवल सिम्टम देखो, जब एक पर्सन है, ठीक है, वो कंटिन्यू ना कंटिन्यू अल्कोहल लेता है, ठीक है, टेक्स अल्कोहल, ड्रग्स भी लेता है, रोजाना लेता है, रिपीटेडली लेता है। कैसे ले रहा है? रिपीटेडली ड्रग्स ले रहा है, ठीक है। अब एकदम से मान लो इसके पेरेंट्स ने या फिर इसके फैमिली मेम्बर्स ने बोला कि तुम्हें क्या बोला, इसकी फैमिली मेम्बर्स ने, इसकी फैमिली या इसके फ्रेंड्स ने क्या बोला कि तुम्हें ड्रग्स को अवॉइड करना पड़ेगा, कि तुम्हें ड्रग्स नहीं ले लिए, तुम्हें अल्कोहल भी नहीं लेनी है, ठीक है। अब इस केस में जो पर्सन है ना, इस केस में जो पर्सन है किससे सफ़र करेगा, ये जिससे सफ़र करेगा उसको बोलते हैं विड्रॉवल सिंड्रोम। क्यों? क्योंकि इस पर्सन से ये सहन नहीं होगा, मतलब ये रोजाना ड्रग्स लेता था, ये रोजाना अल्कोहल कंज्यूम करता था, समझ रहे हो, ये रोजाना अल्कोहल लेता था, रोजाना अल्कोहल कंज्यूम कर रहा है, ड्रग्स कंज्यूम कर रहा है, ठीक है। अब एक दिन इसके फ्रेंड्स ने बोला कि तुम्हें नहीं लेने देंगे हम, ये सब अपनी तुम्हारे शरीर के लिए बेकार है, ठीक है। तो इस पर्सन को ऐसा महसूस होगा कि भाई मतलब इसके अंदर बहुत सारे सिम्टम्स देखेंगे, इसको बहुत ज़्यादा पसीना आएगा, इसको एंग्जाइटी होगी, ठीक है, इसको है ना मतलब नोजिया की फीलिंग आएगी, ठीक है, और मतलब ये इसको बोलेंगे ना ये लोग मना करने की, इसकी फ्रेंड्स, इसके फैमिली मेम्बर्स, तो ये बहुत चिड़चिड़ा सा हो जाएगा, तो इसको अपन बोलते हैं विड्रॉवल सिंड्रोम, ठीक है, मतलब इसको छोड़ नहीं पाएगा, ठीक है। तो ये चार अपने क्वेश्चन क्या था, देखो क्वेश्चन क्या था, चार विड्रॉवल सिम्टम बताने हैं, ठीक है, क्या क्या सिम्टम दिखाई देंगे। तो बच्चे चार विड्रॉवल सिम्टम क्या क्या दिखाई देंगे, देखो फोर विड्रॉवल सिस्टम जो मेन है, विड्रॉवल सिम्टम्स क्या क्या है, देखो क्या क्या सिम्टम्स हैं। पहला जो है वो है नोजिया। दूसरा जो विड्रॉवल सिम्टम है क्या है बच्चे, दूसरा जो विड्रॉवल सिम्टम है, सोचो अभी तो बताया मैंने क्या क्या हो सकते हैं। दूसरा विड्रॉवल सिम्टम क्या होगा, दूसरा होगा शेकीनेस, मतलब उसको बहुत ज़्यादा शिवरिंग होगी, वो कांपेगा, ठीक है, शेकीनेस। एंग्जाइटी भी हो सकती है उसे, एंग्जाइटी, ठीक है, एंग्जाइटी, शेकीनेस, ठीक है, ये सब चीज़ें होंगी इसको। और ये चिड़चिड़ा भी बहुत ज़्यादा रहेगा, ठीक है, इसको वॉमिटिंग वगैरह ये सारी चीज़ें हो सकती है, स्वेटिंग भी होगी इसको, स्वेटिंग भी होगी, मतलब अगर नोजिया की फीलिंग होगी तो इसको वॉमिटिंग भी हो सकती है, स्वेटिंग भी हो सकती है, ठीक है। तो मेन ये सिम्टम्स हैं, ये चारों सिम्टम ध्यान रखना, देख लो, नोट डाउन कर लो, ठीक है। अब अपन अगले क्वेश्चन पे मूव ऑन करें, ठीक है क्या, चलो।
Why is it recommended to avoid crowded and closed air condition places during changing the weather? Question समझो। रिकमेंड मतलब एडवाइस किया जाता है, रिकमेंड मतलब सलाह देना, एडवाइस। ऐसा क्यों बोला जाता है कि ज़्यादा भीड़ भाड़ वाली प्लेसेस, मतलब क्राउड मतलब ज़्यादा भीड़ भाड़ वाली, ठीक है क्या, भीड़ भाड़ वाली, इधर देखते हैं, क्राउडेड प्लेसेस मतलब जहाँ भीड़ बहुत ज़्यादा है, जहाँ रश बहुत ज़्यादा है, ठीक है, ठीक है क्या हिंदी मीडियम वाले बच्चे भी समझ पा रहे हैं ना। तो भीड़ वाली जो जगह है, क्राउडेड जो प्लेसेस हैं, ठीक है, तो वहाँ पे क्यों जाने से मना किया जाता है। देखो बच्चे, और जब चेंज हो वेदर, मतलब जब अपना मौसम चेंज हो रहा है, देखो बच्चे जो भीड़ वाली जगह होगी, क्राउड कंडीशंस होगी, यदि क्राउडेड जो प्लेसेस होंगी तो वहाँ क्या होगा, वहाँ मॉइस्ट कंडीशन डेवलप होगी। क्या डेवलप होगी, मॉइस्ट कंडीशंस डेवलप होगी, ठीक है क्या। जो मॉइस्ट कंडीशंस होती हैं, मॉइस्ट मतलब समझ रहे हो, नमी है वहाँ पे, ह्यूमिडिटी है, ठीक है। तो जो अपनी क्राउडेड प्लेसेस है वहाँ मॉइस्ट कंडीशन है, तो जो मॉइस्ट कंडीशन है ना बच्चे, तो वो किसके लिए फेवरेबल होंगी, जो मॉइस्ट कंडीशन है अपनी, वो अपनी फेवरेबल होगी, favourable for growth of micro organism. Micro organism बहुत अच्छे से ग्रो कर पाएंगे वहाँ पे, ठीक है क्या, माइक्रो ऑर्गेनिज्म बहुत अच्छे से ग्रो कर पाएंगे क्योंकि उनके लिए कंडीशन फेवरेबल है। और पता है सबसे ज़्यादा फेवरेबल किसके लिए होगी, सबसे ज़्यादा फंजाइज के लिए, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा फेवरेबल होगी फंजाई के लिए, ठीक है, क्योंकि फंजाई मॉइस्ट कंडीशन में बच्चे सबसे ज़्यादा ग्रो कर पाती हैं, ठीक है। उसे ड्राई कंडीशन में ग्रो करना पसंद नहीं है, वो मॉइस्ट कंडीशन में ग्रो करती है, ठीक है क्या। अब अपन क्वेश्चन फिर से देखते हैं एक बार, ये क्या बोला कि why is it recommended to avoid crowded and closed air condition places during the changing the weather. तो हमको ऐसी जगह क्यों अवॉइड करनी है, क्योंकि यदि हम वहाँ जाएंगे तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ग्रो करने के लिए एक फेवरेबल कंडीशन मिलेगी, तो फेवरेबल कंडीशन मिलेगी तो हमें कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म अफेक्ट कर सकता है, तो हम डिजीज्ड हो सकते हैं, हमें कोई भी बीमारी जल्दी से पकड़ सकती है। इसलिए ऐसा एडवाइस किया जाता है कि जो क्राउडेड और क्लोज जो प्लेसेस हैं और है ना, उनको वेदर चेंज के दौरान कैसा किया जाए, अवॉइड किया जाए, ठीक है क्या। अब देखो आगे यही चीज़ है बच्चे, ये अपने आज एमसीक्यूज हुए, क्वेश्चंस हुए, ठीक है। ये चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, Human health and disease, तो अपन इसको अभी छोड़ेंगे नहीं, इसको अपन और करेंगे, इसके क्वेश्चंस और ज़्यादा सॉल्व करेंगे, ठीक है। अभी अपन को वो ड्रग वाला पार्ट भी करना है जहाँ कैनाबिनोइड्स वगैरह आते हैं, ओपिएट्स है ना, वो वाला पार्ट भी कवर करेंगे। अपन साइकिल्स भी देखेंगे, मलेरिया की साइकिल्स वगैरह, ठीक है बच्चे। तो आज का तो अपना ये सारे क्वेश्चंस थे, MCQs and questions. I hope आपको सेशन पसंद आया होगा, ठीक है। तो अपन कल मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में अपनी, जिसमें अपन इससे आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, अच्छे अच्छे पी वाई क्यू सॉल्व करेंगे और जितने भी अपन कॉन्सेप्ट्स हैं ना, साइकिल्स हैं, सबको डिस्कस करेंगे, ठीक है। Thank you everyone बच्चे, ठीक है, सभी को बहुत बहुत धन्यवाद क्लास को ध्यान से देखने के लिए, ठीक है। एंड एवरीबडी ध्यान से पढ़ाई करो बच्चे, जितना हो सकता है पढ़ो। अब तुम्हारे बोर्ड्स आ रहे हैं, ठीक है, तो अच्छे से पढ़ाई करो और कोई भी डाउट हो तो पूछ लिया करो कमेंट्स में, ठीक है। Thank you everyone.